नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप E shram Card बना रखे हैं और E shram Card से हर महीना गवर्नमेंट से पैसा लेना चाहते हैं तो उसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। आवेदन शुरू है और आवेदन करने के लिए कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। घर बैठे अपना मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से सिर्फ 5 मिनट में आप आवेदन कर सकते हैं। जैसे आप आवेदन कर देते हैं तो आपके बैंक अकाउंट में हर महीना पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। तो कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, क्या इसका प्रोसेस है, क्या इसका प्रक्रिया है, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है ई श्रम, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। E shram Card का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अपडेट के ऑप्शन। अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अपडेट प्रोफाइल के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सेंड ओटीपी, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है और यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, जिस ऑप्शन से आप डाउनलोड करना चाहते हैं E shram Card को, उस वाले ऑप्शन को सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम ओटीपी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, ओटीपी को फिलअप करना है। उसके बाद E shram Card को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपका पहले से E shram Card डाउनलोड किया हुआ है तो E shram Card डाउनलोड करने को आपको ज़रूरत नहीं है। जिसका डाउनलोड किया हुआ नहीं है, पहले से जिसका E shram Card बना हुआ है और उसके पास E shram Card नहीं है, E shram Card नंबर नहीं है, तो उन लोगों को सबसे पहले इस प्रकार से अपना E shram Card को डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि अप्लाई करने के लिए वहां पे E shram Card नंबर का मांग किया जाता है, इसलिए सबसे पहले E shram Card को यहां से निकाल लेना है। अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले जो है कि E shram Card का होम पेज पर चले आना है। आने के बाद इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करना है और दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर आप E shram Card से पर मंथ तीन हजार रुपये महीना लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जो लिंक दिया गया है इसी लिंक के ऊपर सबसे पहले क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। अब इसी पोर्टल के मदद से आपको अप्लाई करना होगा। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन के ऑप्शन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सर्विस के ऑप्शन, सर्विस के ऑप्शन पे सबसे पहले क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है न्यू इनरोलमेंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सेल्फ इनरोलमेंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सर्विस के ऑप्शन, सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद ये साइड में सबसे पहले चले आना है। जैसे आप ये साइड आते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है इनरोलमेंट के ऑप्शन, इनरोलमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट का तीन स्कीम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे कौन सा स्कीम को सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपसे मांगा जा रहा है कि अगर आपके पास E shram Card है तो उसके लिए यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। ऐसे अगर आप यहाँ पे नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको बोला जाएगा कि E shram Card बनाने के लिए अगर आपका E shram Card बना हुआ है तो फिर आप इस योजना का बेनिफिट उठा सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, यस वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे छह स्टेप दिया गया है, छह स्टेप में फॉर्म को फिलअप करना है। पहला स्टेप में जो है कि इनरोलमेंट फॉर्म को फिलअप करना होगा, जिसमें यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है, अपना E shram Card नंबर को यहाँ पे टाइप करना है, डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना है, यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसी प्रकार से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो भी आपका पर्सनल डिटेल्स मांगा जा रहा है पर्सनल डिटेल्स को यहाँ पे दे देना है। उसके बाद फिर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आपको फिलअप करना होगा अपना बैंक डिटेल्स और नॉमिनी का डिटेल्स को यहाँ पे देना होगा। उसके बाद फिर तीसरा स्टेप का पेज ओपन होता है, जिसमें आपको मैंडेट फॉर्म का एक ऑप्शन आएगा डाउनलोड करने के लिए। तो सबसे पहले फॉर्म को आपको डाउनलोड करना होगा, उस फॉर्म को किसी भी साइबर में कैप पे जाकर उसका प्रिंट आउट हार्ड कॉपी निकलवा लेना है और उस फॉर्म में जो भी आपसे डिटेल्स का मांग किया जाएगा वो सारा कुछ डिटेल्स आपको पेन से फिलअप कर लेना है। फिर उस फॉर्म को सबसे पहले स्कैन करना है। अगर आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल से आपको फोटो क्लिक करना होगा, फिर आपको जो है कि अगला स्टेप में अपलोड करना होगा। उसके बाद फिर चौथा स्टेप का पेज ओपन हो जाता है, तो जो आपने फॉर्म को फोटो क्लिक किए हैं या स्कैन किए हैं, उसको चौथा स्टेप में जो है कि आपको अपलोड करना है। उसके बाद फिर जैसे आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपसे कुछ पेमेंट करने के लिए बोला जाता है। तो दोस्तों इस योजना का बेनिफिट लेने के लिए सबसे पहले आपको कुछ रुपए डोनेट करना होता है। तो कितना रुपए डोनेट करना होता है, कितना रुपए पे करना पड़ता है, चलिए सबसे पहले इसके बारे में हम जान लेते हैं। इस योजना में अप्लाई करने के लिए आपका उम्र जो है कि 18 साल से लेकर 40 साल के बीच में होनी चाहिए। तो अगर आपका उम्र 18 साल है तो फिर आपको कितना रुपया डोनेट करना होगा, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आप ए साइड में आते हैं तो यहाँ पे देखिए बताया गया है हर महीना आपके बैंक अकाउंट से पचपन रुपया काटा जाएगा और पचपन रुपया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है कि आपके नाम से जमा किया जाएगा। टोटल जो है कि आपके नाम से पर मंथ जो है कि 110 रुपया जमा किया जाएगा। यही अगर आपका उम्र जो है कि 19 साल का है, 19 साल के अगर आप हैं और अप्लाई कर रहे हैं तो 19 साल वाले लोगों के लिए कितना यहाँ पे पेमेंट करना होगा, तो यहाँ पे देखिए अंठावन रुपया। उम्र के हिसाब से यहाँ पे जो है कि पेमेंट करना होगा। अगर आपका उम्र 40 साल है तो फिर आपको हर महीना जो है कि दो सौ रुपया पेमेंट करना होगा और दो सौ रुपया जो है कि आपके नाम से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है कि जमा किया जाएगा, यानी आपके नाम से पर मंथ जो है कि चार सौ रुपया जमा किया जाएगा। और जैसे आपका उम्र 60 साल पूरा हो जाता है तो फिर गवर्नमेंट से तीन हजार रुपया का आपको पेंशन हर महीना मिलना शुरू हो जाएगा। तो पांचवा स्टेप में पेमेंट आपको करना होगा, ऑटो डेबिट वाले ऑप्शन को इनेबल करना होगा, आपके बैंक से ऑटोमेटिक पैसा को काट लिया जाएगा। उसके बाद छठा स्टेप में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। और इस योजना में अप्लाई करने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, तो यहाँ पे देखिए एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ पे बताया गया। तो अगर आप E shram Card बना रखे हैं और अगर आप महीना का तीन हजार रुपया पेंशन लेना चाहते हैं गवर्नमेंट से, तो उसके लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करना होगा इस तरीका से। और जैसे आपका उम्र साठ साल पूरा हो जाता है तो फिर आपको तीन हजार रुपये का पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा। और अगर आपका किसी प्रकार से मृत हो जाता है तो जो भी आपको पेंशन जो मिल रहा था तीन हजार रुपये का, वो पेंशन जो है कि आपके लाइफ पार्टनर को दिया जाएगा फिफ्टी परसेंट यानी पंद्रह सौ रुपया पर मंथ। और दोस्तों अगर आपके मन में प्रश्न उठ रहा है कि हम यहाँ से आज अप्लाई करें और कल से E shram Card से हमें पैसा हर महीना मिलना शुरू हो जाए, दोस्तों ऐसा नहीं है। उसके लिए आपको स्कीम के लिए अप्लाई करना होगा। स्कीम का जो भी बेनिफिट होगा, जैसा इसका रूल होगा, उसी तरीका से आप जो है कि पेमेंट ले सकते हैं। जैसे ये पेंशन योजना के लिए है तो आपको पेंशन हर महीना साठ साल पूरा होने के बाद तीन हजार रुपया दिया जाएगा।